नमस्कार, मैं वैशाली, मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। हमारी आज की व्रत उपवास स्पेशल रेसिपी है ऑयल फ्री sabudana kheer. तो देखते हैं इसमें लगने वाली सामग्री। साबूदाना खीर बनाने के लिए मैंने 50 ग्राम साबूदाना लिया है, जिसे दो से तीन बार पानी से धो लिया है और उसको दूध में भिगो के रखा है, जिससे फूल भी जाएगा और खीर भी हमारी जल्दी तैयार होगी। और 250 एम एल मैंने दूध लिया हुआ है और 50 ग्राम मैंने चीनी ली हुई है। ये आप अपने स्वाद अनुसार चीनी ले सकते हैं। और इसमें मैं डालूँगी लगभग आठ से दस बादाम है और एक छोटा कटोरी किशमिश है, आठ से दस काजू है और इलायची पाउडर डालेंगे हम इसमें। शुरू करते हैं खीर बनाना। साबूदाना खीर बनाने के लिए मैंने गैस पे ये बर्तन रख दिया है, गैस ऑन कर दिया है। अब मैं ये जो साबूदाना मैंने दूध में भिगो के रखा था वो उसमें डाल दूँगी। ये हेल्दी खीर बन रही है, हमने घी का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है इसमें। और इसमें हम दूध डाल देंगे और इसको पकने देंगे साबूदाने को। और साबूदाना जल्दी पक जाएगा क्योंकि दूध में भिगो के रखा हुआ है मैंने, लगभग आधा घंटा भिगो के रखा हुआ था। और इसको पकने देंगे इसके साथ में ही हम। जब थोड़ा पक जाएगा तब मैं इसमें चीनी डालूंगी। अब इसको पकने देंगे हम। देखिए साबूदाना अच्छे से पक रहा है, ये आधा ये पक ही चुका है क्योंकि हमने इसे दूध में भिगो के रखा था और अच्छा उबाल आ रहा है। अब मैं इसमें चीनी डाल दूंगी, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ड्राई फ्रूट्स भी डाल दूंगी मैं इसमें, काजू डाल दूंगी, बादाम डाल दूंगी, किशमिश भी डाल दूंगी और इलायची पाउडर भी डाल दूंगी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कम आंच पे लगभग पाँच मिनट पकने देंगे इसे और साबूदाने की खीर हमारी तैयार हो जाएगी। अभी हमने साबूदाने में चीनी डाली है तो हमें इसको चलाते रहना है कि ये नीचे चिपके ना, जले ना, और पाँच मिनट में खीर तैयार हो जाएगी। देखिए लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं, sabudana kheer लगभग तैयारी हो गई है हमारी, अच्छे से पक चुकी है, गाढ़ी भी हो रही है, चीनी भी मेल्ट हो चुकी है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। दूध में भिगो के रखा है, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है दूध में भिगोने से और जल्दी तैयार हो जाती है। लगभग दस मिनट में हमारे sabudana kheer तैयार हो जाती है। देखिए तैयार हो चुकी है। अब मैं इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेती हूँ। गर्मा गर्म साबूदाने की खीर तैयार है खाने के लिए। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी खीर तैयार हुई है क्योंकि दूध में भिगो के रखा है हमने, इसमें किसी भी घी ऑयल का यूज़ नहीं किया है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट करके बताना ना भूलें कि साबूदाने की खीर आपको कैसी लगी। और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।